आज हम देखेंगे बट्टा और खरीदारी से संबंधित कर के कुछ मजेदार उदाहरण। राहुल नया रेफ्रिजरेटर खरीदने के लिए एक दुकान में गया। वहां उसने देखा कि बीस हजार रुपये अंकित मूल्य यानी मार्क्ड प्राइस वाला रेफ्रिजरेटर उसे अठारह हजार आठ सौ रुपये में मिल रहा है। ज्ञात कीजिए इस स्थिति में उसे कितने प्रतिशत बट्टा यानी Discount मिल रहा होगा। प्रश्न से हमें ये ज्ञात होता है कि यहाँ अंकित मूल्य, जिसे हम सूची मूल्य यानी मार्क्ड प्राइस भी कहते हैं, बीस हजार रुपये है और विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस अठारह हजार आठ सौ रुपये है। बट्टा ज्ञात करने के लिए हम अंकित मूल्य में से बिक्री मूल्य यानी कि विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस को घटाते हैं। बट्टा बराबर अंकित मूल्य ऋण विक्रय मूल्य। बट्टा बराबर बीस हजार रुपये ऋण अठारह हजार आठ सौ रुपये। इससे हमें बट्टा प्राप्त होता है एक हजार दो सौ रुपये। अतः अंकित मूल्य बीस हजार रुपये पर बारह सौ रुपये बट्टा है। तो क्या आप बता सकते हैं कि इस स्थिति में कितने प्रतिशत बट्टा दिया गया है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। बट्टा बराबर कुल बट्टा बटे अंकित मूल्य गुणा सौ प्रतिशत। बट्टा अंकित मूल्य पर दिया जाता है, इसलिए हम अंकित मूल्य को आधार मानेंगे। बराबर बारह सौ बटे बीस हजार गुणा सौ प्रतिशत बराबर छह प्रतिशत। अर्थात रेफ्रिजरेटर के विक्रय मूल्य पर छह प्रतिशत का बट्टा दिया गया है। अगला उदाहरण, एक मोबाइल फोन का प्रारंभिक मूल्य पाँच हजार आठ सौ रुपये है। यदि रोहन इसे बारह परसेंट जी एस टी यानी goods and services tax GST सहित खरीदता है तो रोहन को कुल कितना मूल्य चुकाना होगा? यहाँ हमें दिया है कि मोबाइल फोन का प्रारंभिक मूल्य बराबर पाँच हजार आठ सौ रुपये है और जीएसटी की दर बराबर बारह प्रतिशत है। हमें ज्ञात करना है कि रोहन को कुल कितना मूल्य चुकाना होगा, यानी कि हमें मोबाइल फोन का विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस ज्ञात करना होगा। हम जानते हैं कि बारह प्रतिशत का अर्थ है बारह बटे सौ यानी कि अगर हम वस्तु का प्रारंभिक मूल्य सौ रुपये माने तो इस पर बारह रुपये जीएसटी लगता है। इस तरह से विक्रय मूल्य होगा सौ रुपये जमा बारह रुपये बराबर एक सौ बारह रुपये। जब प्रारंभिक मूल्य सौ रुपये है, तब विक्रय मूल्य एक सौ बारह रुपये है। इस तरह से जब प्रारंभिक मूल्य एक रुपया होगा, तब विक्रय मूल्य एक सौ बारह बटे सौ रुपये होगा। इस तरह से जब प्रारंभिक मूल्य पाँच हजार आठ सौ रुपये होगा, तब विक्रय मूल्य होगा एक सौ बारह बटे सौ रुपये गुणा पाँच हजार आठ सौ बराबर एक सौ बारह गुणा अट्ठावन बराबर छः हजार चार सौ छियानवे रुपये। इस तरह से जीएसटी जोड़ने के बाद रोहन को मोबाइल फोन का कुल मूल्य छः हजार चार सौ छियानवे रुपये चुकाना होगा। अगला उदाहरण, मनीषा अलमारी खरीदने एक दुकान में गई। दुकान में उसे एक अलमारी बहुत पसंद आई। अलमारी का अंकित मूल्य छह हजार पाँच सौ रुपये था, लेकिन दुकान उस पर सात प्रतिशत बट्टा दे रही थी। यदि बिक्री कर की दर आठ प्रतिशत हो तो बिल की देय राशि ज्ञात कीजिए। ध्यान रहे, बिक्री कर हमेशा वस्तु के विक्रय मूल्य पर लगता है। जरा सोचिए, क्या यहाँ छह हजार पाँच सौ रुपये विक्रय मूल्य है? चलिए हम बताते हैं। यहाँ छह हजार पाँच सौ रुपये अंकित मूल्य है। विक्रय मूल्य प्राप्त करने के लिए हमें अंकित मूल्य से बट्टा घटाना होगा। यहाँ हमें बट्टा प्रतिशत में दिया है, तो चलिए पहले ज्ञात करें यहाँ बट्टा कितना दिया जाएगा। बट्टा बराबर अंकित मूल्य का सात प्रतिशत बराबर सात बटे सौ गुणा छह हजार पाँच सौ बराबर चार सौ पचपन रुपये। इस तरह से विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य ऋण बट्टा बराबर छह हजार पाँच सौ रुपये ऋण चार सौ पचपन रुपये बराबर छह हजार पैंतालीस रुपये। चूँकि विक्रय मूल्य छह हजार पैंतालीस रुपये पर बिक्री कर आठ प्रतिशत लगता है, इसलिए बिक्री कर बराबर छह हजार पैंतालीस का आठ प्रतिशत बराबर आठ बटे सौ गुणा छह हजार पैंतालीस बराबर चार सौ तिरासी दशमलव छह शून्य रुपये। इस तरह से बिल की देय राशि बराबर विक्रय मूल्य जमा बिक्री कर बराबर छह हजार पैंतालीस रुपये जमा चार सौ तिरासी दशमलव छह शून्य रुपये बराबर छह हजार पाँच सौ अट्ठाईस दशमलव छह शून्य रुपये। इसलिए अलमारी खरीदने के लिए मनीषा को छह हजार पाँच सौ अट्ठाईस दशमलव छह शून्य रुपये चुकाने होंगे।
आज हमने देखे बट्टा और खरीदारी से संबंधित कर के कुछ मजेदार उदाहरण। अगले वीडियो में हम देखेंगे इससे संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएं एवं साधारण गलतियां।